जैसे गारी का पिष्टन बैठ जाता है वैसे ये सरकार बैठ गई है अब ये किसका करजा माप करें भूपेज सरकार को लोग भटाना चाहते हैं भगाना चाहते हैं और उसकी विदाई करना चाहते हैं ये इस बात का संकेत है कि पूरे हमारे जिले में और पूरे प्रदेश म परिवर्तन की लहर है जांजगी चापा में आज भाजपा ने बड़ा सक्ती प्रदर्शन किया है और एक नमांकार रैली में केंद्री मंत्री मंसूप मांडुया जी भी आये थे नेता प्रतिपाक्ष और भाजपा के प्रत्यासी नायान चंद्या जी से बात करेंगे जिस तर के रणीती रही किस तरह से जीत का संकल्प देखे आज भारती जनता प्रती के हमारे तीनों प्रत्यासियों ने अपने नमंकन पत्र दाखिल किया और विसाल रैली के साथ में किया आज पूरा हमारा जिला मुख्याला है जांजगीर भाजपा में था चारों तरफ सड़के जाम थी और भाजपा के कारेकरता ही नहीं आम नागरिक भी इसमें सामिल थे दो किलोमेटर लंबी ये रैली थी और जन सहलाब इस रैली में भाजपा के पक्ष में उम्रा था ये इस बात का संकेत है कि पूरे हमारे जिले में और पूरे प्रदेश में परिवरतन की लहर है 36 गड़ की भूपेज सरकार को लोग हटाना चाहते हैं भगाना चाहते हैं और उसकी बिदाई करना चाहते हैं कर्ज माफी की घोषणा की नहीं है उन्होंते एक सभा में बोला है लेकिन मैं समझता हूँ कि जो खुद कर्ज में डूबा हुआ ब्यक्ति है यह सरकार जो है पूर्ण रूप से डिफाल्टर हो गई है जिसको डिफाल्टर कहते हैं एक लाख करोल रूपिया का कर्जा इस भूपेज सरकार के सिर पर है अब वो 36 गड़ की जनता के सिर पर है है जो पाल्टी फेल हो गई है पूरी तरीके से चर्मरा करके बैठ गई है जैसे गारी पिस्टन बैठ जाता है वैसिन ये सरकार बैठ गई है अब यह किसका कर्जा माप करेगी ज्यस तरह से जानगीच कांग्रेस प्रत्यासी बड़ा आरोप है कि इस पर जो 2013 में जो हार हुई थी उसी तरह से हार जो है बीजेपी की होगी एक बड़ा दावा किया जा रहा है इस पर कांग्रेस प्रत्यासी के बारे में क्या कहना कांग्रेस प्रत्यासी के बारे में तो मैं यही कहूंगा कि सूप के साथ राजन्यति करते हैं वस इतना परियाप्त है कि सूपा बोले तो बोले चलनी क्या बोले जिसमें सेकड़ों छेदे हैं यहां पर चतिस गड़ में जो इस्थिती है वो सरकार की डिफाल्टर की है और निशित तोर पर जो इस्थिती अभी जो दीख रही उसमें खिलेगा राजकुमार साहु आईवीची 24 जान्जगीर